नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel TET pass all पर।
हेलो।
हाँ, कौन?
सर सवाना बोल रहे हैं, कानपुर देहात।
हम्म, बताइए।
सर जो आपके यूट्यूब में दिखाया जा रहा है एनसीटी मतलब ये हट के दूसरा आयोग बनेगा और जैसे कि आपने बताया कि बीएड वाले भी वैलिड होंगे। इस बार तो सी टेट में कोई ऑप्शन दिया नहीं।
आप पहले अपना क्वेश्चन क्लियर कर लीजिए, आप कई चीज़ें मिक्स कर रही हैं, आप कहना क्या चाह रही हैं, क्लियर बात कीजिए। आपने एनसीटी की बात किया, आपने HECI की बात किया, आपने जो है सी टेट की बात एक ही साथ सब बोल दी।
हम्म।
एक एक करके बात कीजिए, क्या कहना चाह रही हैं?
ये कहना चाह रहे हैं कि बीएड आगे वैलिड होगा।
हाँ, आपने बीएड किया है?
अ, चल रहा है।
अच्छा।
NIOS D.El.Ed की है।
अच्छा, एन से deled हैं और बीएड अभी आप कर रही हैं, यही ना?
हम्म, जी जी।
अच्छा, तो एनसीटी का नाम तो सुनी होंगी।
जी।
और अभी जो है न्यूज़ जो आई है हाँ कि एनसीटी, यूजीसी और एआईसीटीई इन तीनों को जो है ख़त्म किया जा रहा है।
हम्म, जी। सारे हम्म।
इनके स्थान पर एक नया आयोग बन रहा है और वो बिल आने जा रहा है और आज से संसद का सत्र आरंभ है। तो ये न्यूज़ आपने देखा या नहीं?
जी देखा है।
हम्म, तो हम कोई चीज़ नहीं कह रहे हैं, ये न्यूज़ है। तो जो न्यूज़ आ रही है उस पर बात हो रही है, ठीक है? वो हम नहीं कह रहे हैं, ये होने जा रहा है, इस पर चर्चा हो रही है।
हम्म,
और अभी केंद्रीय शिक्षा मंत्री जी जो है एक प्रोग्राम किए थे अक्टूबर में, तो उन्होंने वहाँ पर ये चीज़ जानकारी दिया, ठीक है?
हम्म, जी।
हम्म, तो अभी तक क्या था कि एनसीटी ही सारे नियम बनाता था शिक्षक भर्ती से संबंधित जो भी कोर्सेज वगैरह थे उनको अप्रूवल वगैरह देना कॉलेज को, वो करता था।
जी। जी।
तो आप लगातार देख रही हैं कि कभी बीएड जो है सुप्रीम कोर्ट से जो है बाहर हो गया, फिर अभी देख रही हैं कि NIOS deled हम्म niosdeled को जो है न्यूज आ रहा है कि पूरे भारत से निकाल दिया गया।
हम्म, KVS हाँ।
तो ये जो इस तरह के न्यूज आ रहे हैं,
जी।
तो उसका जो कारण है, जो तरह तरह के जजमेंट आ रहे हैं कि एनसीटी जो है समय समय पर बहुत सारे नियम बनाया और इतने नियम बन चुके हैं, समय समय पर विवाद खड़े हो चुके हैं, अब उन्हीं में एनसीटी खुद उलझ गया।
जी।
इस चीज़ की वजह से इस तरह की चीज़ें हो रही हैं।
जी।
तो अब जो है ये आज से जो संसद सत्र आरंभ हुआ है, इसमें बिल पेश होने जा रहा है, एक नया आयोग बन जाएगा। तो ये जो है हायर एजुकेशन का सब कुछ देखेगा, यानी कि यूजीसी जो देखता है कि ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन से संबंधित सारी चीज़ें, नेट वगैरह कराता है।
हम्म, जी जी। जी।
और एनसीटी जो है शिक्षक भर्ती और शिक्षक ट्रेनिंग से संबंधित सारी चीज़ें, स्कूल कॉलेज को मान्यता कॉलेजों को देना, बीटीसी DElEd वगैरह के लिए, बीएड के लिए।
जी।
और AICT टेक्निकल, तो इनको अलग अलग जो थे उनको मर्ज करके एक को दिया जा रहा है। और जैसे ये बिल पेश हो जाएगा, पास हो जाएगा, उसके बाद ये अब अपना नया रूल बनाएगा, इसको जो पावर दिए जाएंगे उसके तहत।
जी। जी।
ठीक है। और ये जो बनाया जा रहा है, ये आपने अगर वो न्यूज़ ध्यान से देखा होगा तो उसमें साफ साफ लिखा हुआ है राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत हो रहा है ये।
जी, NEP 2020।
हम्म तो आपने अभी तक राष्ट्रीय शिक्षा नीति एक बार भी कुछ भी उसमें पढ़ा या नहीं अपनी आंखों से?
हम्म। हाँ जी, पढ़ा है।
तो उसमें टीचर ट्रेनिंग की बात कौन से कोर्स की की गई है?
हम्म।
बीएड की ना?
बीएड की 2030 के बाद जो वैलिड रहेगा हमेशा के लिए।
हम्म। हाँ, दो नहीं, थोड़ा सा करेक्शन कीजिए आप जो कह रही हैं उसमें।
हाँ। हम्म, जैसे?
बीएड केंद्रीय शिक्षा मंत्री जी ने बताया कि सिर्फ डिग्री रहेगा, डिप्लोमा सारे बंद होंगे।
जी जी जी।
और बीएड ही डिग्री है, अन्य सारे डिप्लोमा हैं।
तो सर क्या NIOS D.El.Ed जो किए हैं उनको कभी वैलिड नहीं किया जाएगा, सिर्फ प्राइवेट के लिए रखा गया है उसको?
हाँ, यही प्रॉब्लम है ना, आप चीज़ों को समझना तो चाह रही हैं लेकिन चीज़ों को मिक्स कर दे रही हैं। अभी जो है पहले आप बेसिक चीज़ें समझ लीजिए, फिर NIOS D.El.Ed भी समझ लीजिएगा उसमें क्या। अभी एक जो है आ, सज्जन से बात हुई है इसी टॉपिक पर, वो भी NIOS D.El.Ed के हुए हैं।
जी।
वो करीब अभी डेढ़ बज रहा है, दो बजे तक वो आ जाएगा, वो पूरा सुनिएगा, उस पर काफ़ी लंबी डिस्कशन हुई है।
जी।
तो जो डिप्लोमा है सारे वो बंद किए जा रहे हैं, किए जाएंगे, और डिग्री रहेगा, और बीएड ही सिर्फ डिग्री है ये टीचिंग फील्ड में। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति कहता है चार वर्षीय बीएड होगा, दो वर्षीय बीएड होगा और एक वर्षीय बीएड होगा, ठीक है।
जी।
और जितने डिप्लोमा हैं वो बंद हो जाएंगे, यानी एडमिशन नहीं होगा, अब नए लोगों को वो पाठ्यक्रम में एडमिशन नहीं लेने दिया जाएगा। लेकिन जो लोग कर चुके हैं या कर रहे हैं उनको जो है सरकारी भर्ती में आवेदन करने का मौका 2030 तक रहेगा, ठीक है।
जी।
ये क्लियर हो गया?
जी जी।
अच्छा, NIOS D.El.Ed सिर्फ शॉर्ट में बता दे रहे हैं, बाकी वो आप सुन लीजिएगा, आ जाएगा तो उस पर डिटेल में चर्चा हुई है।
जी।
ये उनके लिए बनाया गया था जो जॉब में थे लेकिन वो टीचर ट्रेनिंग नहीं किए थे, उनको करने के लिए बनाया गया था, ठीक है। आप जजमेंट जब पढ़िएगा उसमें डिटेल में सब लिखा हुआ है, और जो रिकॉर्डिंग आप सुनिएगा उसमें डिटेल में चर्चा हुई है जजमेंट वगैरह सारी चीज़ों पर।
जी।
तो आपका NIOS D.El.Ed जो है वो मेनली अब आगे जहाँ कहीं भी लिया जाएगा, अभी ये जब बिल पास हो जाएगा HECI का, तो ये नया गजट वगैरह जारी करेगा, तो प्री प्राइमरी में लिया जाएगा।
जी।
राष्ट्रीय शिक्षा नीति में इसकी प्लानिंग की गई है, तो अभी वो गजट आ जाएगा कुछ महीनों में।
तो niosdeled आपका प्री प्राइमरी के लिए हो गया, और आप जो बीएड कर रही हैं तो सिर्फ बीएड ही रहेगा।
जी। जी।
तो जैसे ही ये नया आयोग बन जाएगा HECI, तो फिर ये नया नियम बनाएगा और नए नियम में सिर्फ बीएड का ही बनेगा।
जी।
आप देख लीजिएगा उसमें कहीं कोई जिक्र नहीं रहेगा deled या अन्य डिप्लोमा का कि आगे वो भी कराए जाएंगे, वो सब बंद होने जा रहे हैं। सिर्फ बीएड रहेगा, चार वर्षीय, दो वर्षीय, एक वर्षीय। तो ये बिल जो है अभी चार से तेईस दिसंबर के बीच में कभी भी जब भी पेश होगा पास हो जाएगा, और फिर इसके बाद नया गजट ये जारी करेगा। तो बीएड आप जो कर रही हैं वो आगे हर जगह वैलिड रहेगा, प्री प्राइमरी से लेकर के प्राइमरी तक पूरा बीएड वैलिड रहेगा।
जी।
और niosdeled आप कर रखी हैं ऑलरेडी, तो वो प्री प्राइमरी में लिया जाएगा।
जी।
अभी कुछ ही समय बाद भर्ती आएगी प्री प्राइमरी की।
तो उसके लिए सीटेट क्वालिफाई होना ज़रूरी है?
अब इसका आंसर देगा आरटी एक्ट। आरटी एक्ट क्या कहता है? प्राइमरी और जूनियर के लिए TET PASS होना अनिवार्य है, ठीक है।
जी।
और जब आरटी एक्ट ये कहता है तो एनसीटीई ने इस पर नियम भी बना भी दिया था। तो इसलिए जब नियम बना हुआ है तो प्राइमरी में अगर आना है या जूनियर में आना है, तो इन दोनों के लिए नियम कहता है कि टेट अनिवार्य है। अब राष्ट्रीय शिक्षा नीति इसमें क्या कहता है? तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति कहता है कि प्री प्राइमरी से लेकर के इंटर तक जो है टेट अनिवार्य होगा, अभी हुआ नहीं है, होगा। तो अब जब ये HECI बन रहा है, ये जब भविष्य में और नए नियम बनाएगा तो जहां जहां पर टेट जो अनिवार्य करता जाएगा, चूंकि करना तो हर जगह है प्री प्राइमरी से लेकर इंटर तक, तो जब तक नए नियम नहीं बन जाते हैं तो सिर्फ प्राइमरी और जूनियर के लिए अनिवार्य है।
जी। जी।
जब नए नियम बन जाएंगे और जहां जहां अनिवार्य कर दिया जाएगा तो वहां के लिए भी अलग से टेट होगा। अगर प्री प्राइमरी के लिए कल को मान लेते हैं गजट आ जाता है कि वहां भी टेट लिया जाएगा, तो प्री प्राइमरी का भी टेट एक अलग से होने लगेगा, लेकिन अभी फिलहाल नहीं है, ठीक है।
तो जो आने वाले एग्ज़ाम है जैसे tgt pgt हुआ, तो उसमें भी जूनियर वैलिड होगा क्या?
हम्म। वहाँ tgt आप राष्ट्रीय शिक्षा नीति पढ़िए, उसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि हर लेवल के लिए अलग अलग टेट परीक्षा, ठीक है।
इस बार? जी जी।
तो अभी तो प्राइमरी का हो रहा है, जूनियर का हो रहा है।
हम्म,
जो प्राइमरी वाला है वो एक से पाँच में वैलिड माना जा रहा है, और जो जूनियर वाला वो छः से आठ के लिए, और कहीं कहीं पर वही छः से आठ वाला ही जूनियर tgt के लिए भी मांग लेता है।
जी। जी।
लेकिन राष्ट्रीय शिक्षा नीति कहता है कि इनका अलग अलग टेट एग्जाम होगा। तो अभी टेट जो है tgt के लिए कहीं कहीं पर वो अपना अलग से रूल बना करके कोई स्टेट या जो भी ले रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं अभी tgt pgt के लिए।
अभी कुछ नहीं है।
हाँ, अभी tgt pgt के लिए नहीं, लेकिन tgt pgt के लिए भी टेट अनिवार्य होगा। अब वो कैसे होगा, किस रूप में होगा, कब से होगा, ये सब अभी बाद में आएगा सामने। अभी लेकिन फिलहाल सिर्फ प्राइमरी और जूनियर के लिए है।
ठीक है।
हम्म, ठीक है।
तो यानी कि कुल पांच टेट एग्जाम की बात राष्ट्रीय शिक्षा नीति करता है, pre primary, primary, junior, TGT और PGT, जिसमें से दो ऑलरेडी चल रहे हैं।
Thank you. जी।
तो ये दो तो अभी हैं, लेकिन बाकी तीन के लिए भविष्य में आएगा। वो कब आएगा, ये जब बिल बन पास हो जाएगा, नया आयोग हो जाए बन जाएगा, वो काम करने लगेगा दिसंबर लास्ट तक या जनवरी में, वो फिर धीरे धीरे क्रमशः आगे बढ़ेगा। चलिए और कुछ?
सर आयोग बनने की मतलब कब तक संभावना है?
हम्म।
क्योंकि अभी जब एग्जाम सुपर टेट के पहले ये TGT PGT होगा या सुपर टेट पहले होगा?
हम्म। देखिए ये जो हम लोग बात कर रहे हैं एनसीटी, यूजीसी, एआईसीटी के जगह पर HECI, ये तो केंद्र की हो, हम्म, केंद्र का आयोग है ये, ये पूरे भारत के लिए है।
हम्म। हम्म, जी। जी जी। जी।
ठीक है। और आप जो पूछ रही हैं TGT, PGT और सुपर टेट वगैरह, यूपी का पूछ रही हैं, है ना?
जी जी हाँ।
हाँ, तो यूपी में भी एक आयोग बनाया जा रहा है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति कहता है कि हर राज्य में शिक्षक सेवा चयन आयोग होगा शिक्षा के क्षेत्र में। अभी क्या है कि बेसिक शिक्षा सेवा चयन आयोग अलग है, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग अलग है।
जी हाँ।
तो वो राष्ट्रीय शिक्षा नीति कहता है कि हर राज्य में एक, हाँ, एक ही शिक्षा सेवा चयन आयोग होगा और उसी के माध्यम से सारी नियुक्तियां, सारे काम होगा।
एक ही आयोग।
तो यूपी के अंदर बनाया जा रहा है।
हम्म।
बिहार में आप देखेंगी तो बिहार सरकार ने अलग आयोग न बना करके जो वहाँ ऑलरेडी बीपीएससी चल रहा था उसी के माध्यम से करा दिया, जबकि आने वाले टाइम में वहाँ भी बनाया जाएगा अलग से, हर राज्य को बनाना है।
जी। जी।
और ये HECI के अंडर में रहेंगे, केंद्र से ही ऑपरेट होंगे, सारी चीजें वहाँ से होंगी। तो यूपी के अंदर गठन शुरू हो चुका है, कैबिनेट से पास तो काफी पहले हो गया था, अभी गठन की प्रक्रिया चल रही है, सदस्यों का चुनाव होना है।
जी।
उम्मीद है कि दिसंबर जनवरी में ये भी हो जाएगा।
जी।
तो जैसे ही हो जाएगा तो जैसे यूपीपीएससी है, हर वर्ष अपना कैलेंडर जारी करता है कि पूरे वर्ष में कब कब कौन कौन से वो भर्ती लेकर आएगा, कौन कौन से एग्जाम होंगे, कब होंगे, किस तारीख।
हम्म। जी जी। नहीं, यूट्यूब में दिया जा रहा है कि सबसे पहले असिस्टेंट प्रोफेसर की होगी, फिर उसके बाद TGT PGT होगी आयोग बनने के तुरंत के बाद, फिर बाद में सुपर टेट।
बता रहे हैं, बता रहे हैं। तो ये आयोग जब बन जाएगा तो अपना कैलेंडर जारी करेगा और उस कैलेंडर में डिक्लेयर किया गया होगा कि जो एग्जाम्स हैं कौन कौन से पुरानी भर्तियों के पेंडिंग है उनका कब एग्जाम होगा, या नई नई भर्तियां कौन कौन सी आने वाली हैं उनका डेट रहेगा।
हम्म। जी जी।
तो जैसे ही आयोग बन जाएगा दिसंबर या जनवरी में, तो कैलेंडर जारी होगा, उस कैलेंडर से पता चलेगा कि क्या पहले क्या बाद में।
जी।
अभी जो भी लोग जो भी बता रहे हैं वो सबका अपना अपना तर्क है।
जी।
ठीक है, एक चीज क्लियर कर लीजिए कि जो पहले से भर्तियां यानी फॉर्म भरवाए जा चुके हैं उनका डेट आएगा, वो एग्जाम होंगे, और नई भर्तियां जो है वो भी आएंगी, उनका भी आवेदन लिया जाएगा।
जी।
तो सुपर टेट हुआ, TGT, PGT सब तो आवेदन लिए जाएंगे, सारे पद भरने हैं।
TGT PGT तो आवेदन हो चुका है, फॉर्म भर हाँ पुराना हो गया, एग्जाम नहीं कराया गया।
पुराना हो गया। हाँ, तो अभी तो जैसे आयोग बन जाएगा तो ये वर्तमान कंडीशन देख करके भर्तियां तो सब में करेगा ना।
जी, मेरा PGT फॉर्म भरा हुआ है।
तो हम्म हम्म
तो
तो PGT जब आया था, जिस वक्त भरा गया, उस वक्त जो पद खाली थे, उस वक्त जो उनके पास डाटा रहा होगा उसके अनुसार उतने पद निकाले गए।
जी।
तो आयोग को पता है कि कितने पद पर जो है आवेदन लिए जा चुके हैं, उतने ही पदों पर भर्ती होगी।
जी जी।
ठीक है, और वर्तमान कंडीशन को देखते हुए हम्म क्योंकि राष्ट्रीय शिक्षा नीति कहता है कि सारे पद भरने हैं, चाहे वो लो लेवल का हो चाहे हायर लेवल का, सारे TGT, PhD, professor, primary, junior सब भरने हैं।
जी। जी।
तो वहाँ के भी आंकड़े आएंगे। तो जो वर्तमान में कार्यरत शिक्षक हैं और जो फॉर्म भरवाए गए हैं, उन सारे आंकड़ों को देखने के बाद उन जो अन्य पद खाली रहेंगे उन पर तो नई भर्ती आएगी ना, तो TGT, PGT सारे फिर से फॉर्म भरवाए जाएंगे। और ये जब आयोग बन जाएगा तो हर वर्ष, हम लगातार कई बार इसकी चर्चा कर चुके हैं, राष्ट्रीय शिक्षा नीति में लिखा हुआ है कि ये आयोग जो है हर वर्ष कैलेंडर जारी करेगा, हर वर्ष भर्ती करेगा।
हम्म,
जैसा आप देख लीजिए बिहार सरकार भी कह रही है यही बात।
जी।
हम्म, तो अभी बिहार सरकार ने आज जो है अखबार में आया, घोषणा किया कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो है लागू करने के लिए वो कमेटी बना रहे हैं। तो सभी राज्यों को एनईपी के अनुसार ही चलना है, कहीं कुछ हो रहा है तो वो एनईपी के अनुसार ही हो रहा है, क्योंकि हर कोई बंधा हुआ है उसके तहत। ठीक है।
जी।
हम्म हम्म तो एनईपी को पढ़ने की कोशिश कीजिए, उससे प्रश्न भी आते हैं एग्जाम में, और उसको पढ़ी रहेंगी तो पूरा चीज समझ में भी आएगा। हाँ, पढ़ते वक्त थोड़ा सा उसमें दिमाग लगाना पड़ेगा, क्योंकि उसमें डिटेल में सब नहीं लिखा है, मोटी मोटी बातें लिखी हैं, उनको पढ़ना है, समझना है।
कुछ चीज़ों को पढ़ा है तो कुछ तो समझ आया है।
हम्म हम्म तो और पढ़ने की कोशिश कीजिए, राष्ट्रीय शिक्षा नीति पढ़ लीजिए, आरटी एक्ट पढ़ लीजिए, तो ये चीजें जो है एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, और इन्हीं से पूरा सिस्टम चल रहा है, तो सिस्टम भी समझ में आने लगेगा।
हम्म। हम्म। हम्म, जी।
चलिए, और कुछ?
जी नहीं, thank you sir.
हम्म हम्म वेलकम।